Hello friends, welcome to AffairsCloud learn to lead. कैसे हो सब लोग? I hope कि सब लोग अच्छे होंगे और अपने घर पे स्वस्थ और तंदुरुस्त होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं 18 December के Current Affairs, और आप यहाँ पे देख सकते हो दो बेस्ट इमेजेस 18 December के, लेकिन आज हम डिस्कस करेंगे 10 से 11 बहुत ही इंपॉर्टेंट और the most important current affairs. बहुत ही अच्छे Current Affairs हैं आज के, और वीडियो को लास्ट तक बिल्कुल देखें। और गाइज उससे आगे बढ़ने से पहले मैं आपके साथ एक दो चीजें डिस्कस करूंगा जो कि हैं अफेयर्स क्लाउड की सब्सक्रिप्शन के बारे में, कि आप हमारी अफेयर्स क्लाउड के जो Current Affairs की पीडीएफ सब्सक्रिप्शन है वो आप किस तरह से बाय कर सकते हो। उसके दो मेथड्स हैं। एक तो है आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हो जो कि है AffairsCloud.com/current affairs, या फिर आप सीधा ही इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाओ, इस वीडियो के नीचे ही जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स गिवन है, तो वहां पे भी आपको एक लिंक मिल जाएगा, वहां से डायरेक्टली आप सब्सक्रिप्शन एरिया में पहुंच सकते हो। क्या मिलेगा आपको सब्सक्रिप्शन के अंदर? आपको मिलेगी daily wise PDF. Daily wise PDF में आपको दो पीडीएफ मिलेंगी, एक तो थ्योरेटिकल Current Affairs होंगे, एक में जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में Current Affairs होंगे उसी दिन के, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। Next is the weekly PDF. सारे current affair week wise arrange होंगे ताकि आप वीक वाइज जो है वो क्वेश्चंस को रिवाइज कर सको। नेक्स्ट वीकली टेस्ट होगा, अपने आप को इवेल्युएट कर सकते हो कि आप कितने टाइम तक Current Affairs को रिटेन कर सकते हो, कितने टाइम तक याद रख सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन इसमें है मंथली पीडीएफ का, क्योंकि मंथली पीडीएफ में हम आपको पांच पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं। पहली पीडीएफ में आपको मिलेंगे थ्योरेटिकल Current Affairs पूरे महीने के। नेक्स्ट होगा क्वेश्चन एंड आंसर पीडीएफ, मतलब जो थ्योरेटिकल Current Affairs है उसी में से क्वेश्चन एंड आंसर पीडीएफ बना के आपको दी जाती है, क्योंकि ये देखा गया कि क्वेश्चन एंड आंसर के फॉर्म में आप जल्दी से याद भी कर सकते हो, रिवाइज भी कर सकते हो। नेक्स्ट है पॉकेट पीडीएफ। इसके नाम से ही पता लग रहा है कि ये किसके काम के लिए होगा, कि जल्दी जल्दी रिवाइज करने के लिए आप क्वेश्चंस को कर सकते हो। Next banking finance and economy PDF, again नाम से पता लग रहा है कि ये उन बच्चों के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिन एग्जाम्स की तैयारी वो कर रहे हैं और उसमें बैंकिंग के क्वेश्चन आते हैं, खास करके जो बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं। नेक्स्ट हो गया दोस्तों question and answer PDF top 100, इसका मतलब 100 top current affairs of the month आपको दिए जाएंगे और वो क्वेश्चन एंड आंसर की फॉर्मेट में दिए जाएंगे ताकि आप उसको रिवाइज अच्छे से कर सको। और ये सारी चीजें आपको हर महीने मिला करेंगी और बहुत ही कम प्राइस पे आपको ये हम प्रोवाइड कर रहे हैं। और अगर एक बार आप चेक करोगे मेरे बताए हुए मेथड से तो आप खुद सरप्राइज हो जाओगे प्राइस देख के। और उस प्राइस के ऊपर भी हम आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे रहे हैं। कौन सा कोड यूज करेंगे? ash10, ASH10, अगर इस कोड को यूज करेंगे तो आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट जो है वो उस मिनिमल प्राइस पे मिलेगा। तो हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की वीडियो 18 December की, और ये रहा हमारे पास मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का पहला सेक्शन। और पहले क्वेश्चन में हम आएंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन में, Olympic Council of Asia selected which country to host Asian Games of 2030 and 2034? Simple question है कि ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया जिसने ये सिलेक्ट किया कि 2030 की एशियन गेम्स ये कंट्री होस्ट करेगी और 2034 मतलब चार साल बाद होती है एशियन गेम्स और 2034 की ये कंट्री करेगी। तो आपने मुझे बताना है मैं किस कंट्रीज की बात कर रहा हूँ। रिस्पेक्टिवली का मतलब है पहले आपने 2030 का लगाना है, दूसरे में 2034 मतलब 2034 का आपने बताना है। तो फटाफट सब बच्चे आंसर बताएंगे, वीडियो को पॉज करके आंसर बता दें, आंसर क्या होगा।
इसका आंसर होगा दोस्तों बी। 2030 में जो है वो कतर में होनी है और 2034 में कहां पे होनी है? सऊदी अरेबिया में होनी है। मतलब अगर मैं सिंपल वर्ड्स में कहूं 2030 में जो है वो कहां पे होगी? दोहा में होगी जो कि कैपिटल है। 2034 में कहां पे होगी? रियाद में होगी। तो याद कर लें ये कैपिटल है तो आपको क्वेश्चन जो है वो कैपिटल के बेसिस पे आएगा, क्योंकि आपको पता है कि 2018 वाली हो चुकी है जकार्ता में, इंडोनेशिया में। 2022 की कहां पे होनी है? चाइना में। कहां पे? हांगझोउ। कहां पे होनी है? हांगझोउ में होनी है, चाइना में। 2026, 2026 की कहां पे होनी है? नगोया, जापान के अंदर। 2030 आपको पता लग गया दोहा कतर, और 2034 सऊदी अरेबिया, मतलब रियाद की मैं बात कर रहा हूं। तो यहां पे आप देख सकते हो दोहा में होगी 2030 की और ट्वेंटी फर्स्ट एशियन गेम्स होंगी और रियाद जो है वो होस्ट करेगा 2034 की। तो ये आपने जो है वो याद कर लेना है, इंपॉर्टेंट है। और इसमें गाइज आप 2022 का भी याद रखें, 26 का, 30 का, 31 सब याद करना पड़ेगा ये आपको, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। China, Japan, Qatar, Saudi Arabia, इस तरह से याद करें, सी जे क्यू एस, इस तरह से याद कर सकते हैं आप। कतर जो है वो 2022 का फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप भी जो है वो क्या करेगा? होस्ट करेगा। फीफा वर्ल्ड कप भी जो है वो 2022 का कतर जो है वो होस्ट करेगा। तो आपको पता है कतर की कैपिटल दोहा होगी। प्राइम मिनिस्टर कौन है? खालिद बिन खलीफा। नाम को याद रखें, खालिद बिन खलीफा। और एशियन गेम्स के बारे में एक बात याद कर लें कि 1951 में सबसे पहली बार एशियन गेम्स को खेला गया था। पहली एशियन गेम्स 1951 में कंडक्ट की गई थी। फटाफट दूसरे क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। G Krishna Reddy inaugurated first of its kind establishment National Centre for Divyang Empowerment किस स्टेट में खोला गया है? किस स्टेट में जी कृष्ण रेड्डी ने जो है वो इसका इनॉग्रेशन किया है? नाम क्या है? National Centre for Divyang Entrepreneur और the empowerment for empowerment of the national Divyang. फटाफट बताएंगे। और आपको पता है कि जी सतीश रेड्डी जो है वो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं होम अफेयर्स, और इन्होंने ये उद्घाटन कहां पे किया है? National centre for Divyang empowerment का ये किया है कहां पे? तेलंगाना के अंदर। तेलंगाना में भी आपको पूछ लें कहां पे? हैदराबाद में भी। हैदराबाद में, हैदराबाद में एक जगह है हाकिमपेट, याद कर लें हाकिमपेट। एग्जैक्ट अगर एग्जामिनर ने पूछ लिया तो बताना पड़ेगा हमें, हाकिमपेट पीईटी। तो ये आपने आंसर जो है वो बताना है। तो तेलंगाना, हैदराबाद भी आपसे पूछा जा सकता है। तो National Centre for Divyang Empowerment inaugurated at CRPF group centre in Hyderabad, Hyderabad के अंदर। जो इसमें उनको ट्रेनिंग दी जाएगी, उनको बताया जाएगा अलग अलग चीजें। ये खास करके दिव्यांग वॉरियर्स के लिए है जो कि अपनी लाइफ थ्रेटनिंग इंजरीज जो हो चुकी हैं ड्यूटी के दौरान, वो जो है वो इसका हिस्सा बनेंगे। इसमें उनको बहुत सी चीजें जो है वो सिखाई जाएंगी। तो आप देख सकते हो कहां पे, हाकिमपेट हैदराबाद के अंदर इसको खोला गया है। इनको रीस्किलिंग किया जाएगा, मतलब रीस्किल किया जाएगा। Rehabilitation of Divyang warriors तो दिव्यांग है उनके लिए है जो कि ड्यूटी के दौरान जो है वो इंजर्ड हो गए किसी भी तरह से। तो दिव्यांग वॉरियर्स को बहुत सी चीजें सिखाई जाएंगी, खास करके नई टेक्नोलॉजी जिसका वो यूज कर सकते हैं, artificial intelligence, cyber security, warfare, data analytics, बहुत सी चीजें जो उनको सिखाई जाएंगी। उनको पैरा स्पोर्ट्स के लिए भी प्रेरित किया जाएगा ताकि वो पैरा स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करें। उसके लिए भी इसी सेंटर में सेंटर ऑफ एक्सीलेंस भी जो है वो डेवलप किया जाएगा। ये कहा है मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो होम अफेयर्स हैं जी किशन रेड्डी ने, उन्होंने बताया कि इसके अंदर बहुत सी इंस्टीट्यूट्स जो हैं वो जो हमारे प्रीमियर इंस्टीट्यूट्स हैं लाइक आईआईटी हैदराबाद हो गया, बिट्स पिलानी हो गया, ठीक है, ये लोग भी जो हैं वो क्या कर रहे हैं, इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ये इंस्टीट्यूट अगर पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो इनको अलग अलग चीजें जो हैं वो बताई जाएं ताकि ये अपनी जो लाइफ है और भी अच्छी जो है वो कर सके, क्योंकि इंजरीज ड्यूटी के दौरान हुई हैं तो ये फर्ज है हमारा, देश का भी फर्ज है कि उनको जो है वो बेहतर सुविधाएं जो है वो प्रोवाइड करें। क्योंकि ये सीआरपीएफ ने बताया कि 2010 से लेकर 20 तक ऐसे 189 पर्सोनल्स हैं जो अपने आ, किसी ना किसी तरह से जो है वो इम्प्यूट हो गए, मतलब वो क्या हो गया, दिव्यांग हो गए। तो ये बहुत जरूरी है कि उनको हम क्या करें, अलग अलग तरीके से सहायता प्रदान करें। तो सीआरपीएफ दोस्तों हमारे लिए यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन इंपॉर्टेंट होगी, centre reserve for police force. Headquarter कहाँ पे है इसका, न्यू दिल्ली है, और डायरेक्टर जनरल कौन है, एपी महेश्वरी। याद करना है एपी महेश्वरी। अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं जल्दी से, और अगला क्वेश्चन है हमारा, which zoological park in India, ध्यान से सुनना है, मैं इंडिया की बात कर रहा हूं, has become the first to acquire ISO certificate. ISO का मतलब international organisation of standardisation, 9001 2015 quality management standard certification. मतलब सारी सुविधाएं जो इस जूलॉजिकल पार्क में दी जाती हैं वो बहुत अच्छे से दी जाती हैं, जैसे फूड प्रोसेसिंग हो गया, सैनिटेशन हो गया, एनिमल ब्रीडिंग हो गया, मेडिकेयर हो गया, एनिमल केयर हो गया, हाइजीन मेंटेनेंस हो गया, ये सारी चीजें जो है वो बहुत अच्छे से हैं। तो इसलिए इनको ये सर्टिफिकेट जो है वो दिया गया है। और ये पहला जू है इंडिया का जिसको ये आईएसओ प्रमाणित किया गया है। और ये कौन सा जू है, ये हमारे पास है नेहरू जूलॉजिकल पार्क। याद रखना है कौन सी स्टेट में है, तेलंगाना में है। और अगर आपको एग्जैक्ट जगह पूछ लें तो हैदराबाद याद रखना है। हैदराबाद के दो क्वेश्चन आज हम कर चुके हैं तो याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। नेहरू जूलॉजिकल पार्क कहां पे, तेलंगाना के अंदर ये है, याद रखेंगे आप। इसको पहला सर्टिफिकेट जो है वो दिया गया। इस न्यूज के अंदर और कुछ भी नहीं है, लेकिन आप इसको याद रख सकते हो। तो आप यहां पे देखेंगे नेहरू जूलॉजिकल पार्क कहां पे, तेलंगाना के अंदर हैदराबाद में, इसको आईएसओ सर्टिफिकेट 9001 2015 जो है वो दिया गया। बस आपको क्वेश्चन यही पूछा जाएगा कि नेहरू जूलॉजिकल पार्क कहां पे है, या तो या फिर इस किसको जो है वो आईएसओ सर्टिफिकेट दिया गया है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन। याद रखना इसको, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कहां पे है इसका हेडक्वार्टर आईएसओ का? आईएसओ का हेडक्वार्टर है जिनेवा, स्विट्जरलैंड। कितनी कंट्रीज मेंबर हैं? 165 कंट्रीज जो हैं वो इसकी क्या है मेंबर। लेकिन हमने हेडक्वार्टर याद करना है तो आप हेडक्वार्टर याद रख सकते हो इसको। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला question, where will be the headquarter of India's first maritime theatre command that is known as MTC?
तो हमारे लिए यहाँ पे कीवर्ड क्या है दोस्तों? मैरीटाइम थिएटर कमांड। ये आपके लिए क्वेश्चन का कीवर्ड है। ये क्यों बनाया गया है? ये ज्योग्राफिकल थिएटर कमांड होगा जो कि हमारी कोस्ट लाइन की सुरक्षा करेगा, उसकी सिक्योरिटी करेगा, और हमारे जो आइलैंड्स हैं, इतने ज्यादा आइलैंड्स हैं हमारे पास, लाइक ऑलमोस्ट 1400 के आसपास आइलैंड्स हैं, उसको क्या करेंगे ये, क्या करेंगे, सुरक्षित करेंगे। और जो इंडियन ओशन रीजन है जो हमारे अंडर आता है उसको सुरक्षित करेंगे। मतलब ये एक तरह का आप कह सकते हो नेवी का पार्ट है, मैरीटाइम है, और जो हमारी 7516.6 किलोमीटर ये एग्जैक्ट लेंथ है हमारी जो बाउंड्री की है, खास करके कौन सी बाउंड्री की मैं बात कर रहा हूं, सिर्फ कोस्ट लाइन की। जो हमारी कोस्ट लाइन है 7516.6 किलोमीटर, उसकी क्या करेगा ये, सुरक्षा करेगा। और इसका हेडक्वार्टर कहां पे बनाया गया दोस्तों? कर्नाटका। कर्नाटका में कोई ना कोई क्या होगा, नेवल बेस होगा, कोई ना कोई जो आप कह सकते हो कि मैरीटाइम सिक्योरिटी का बेस होगा, उसका नाम क्या है? कारवार। याद रखना है, कारवार नवल बेस जो कहां पे है? कर्नाटका के अंदर। वहां पे ये सबसे पहला, इंडिया का पहला मैरीटाइम थिएटर कमांड बनाया गया। वहीं से सारे यूनिट्स को जो है वो कंट्रोल किया जाएगा, वहीं से सारी चीजें देखी जाएंगी कि किस तरह से सिक्योरिटी को हमने मैनेज करना है। ये एक तरह का आप कह सकते हो कि मिलिट्री रिकंस्ट्रक्शन प्लान है, मिलिट्री रिकंस्ट्रक्शन प्लान है। ये तीनों यूनिट्स को और भी मजबूत करेगा, जो हमारे तीनों यूनिट्स हैं, जो कि आप जानते हो नेवी है हमारे पास, एयर है, और साथ ही साथ अगर आप देखोगे हमारे पास जो है वो आर्मी है। तो इन तीनों को क्या करेगा, इकट्ठा करेगा, मतलब लैंड एयर सी को क्या करेगा, मजबूत करेगा। तो कहां पे? कर्नाटका। एग्जैक्ट पूछ लें तो करवर या करवार नवल बेस। तो आप यहां पे देख सकते हो maritime theatre command to take shape next year. The MTC will be first new geographical theatre command. Most important में इसको मार्क कर लो, और ज्यादातर बच्चों को ये क्वेश्चन नहीं आता होगा, जरूर इसको कवर कर लें, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप यहां पे देख सकते हो इसके हेड कौन होंगे। ठीक है, ये पता लग गया हमें कि 2021 तक जो है वो ये स्टैब्लिश हो जाएगा पूरी तरह से, और ये पहला ज्योग्राफिकल थिएटर कमांड है, मतलब एग्जैक्ट इसकी लोकेशन होगी प्रॉपर, और 7516 किलोमीटर की कोस्ट लाइन और ऑलमोस्ट 1400 आइलैंड्स और इंडियन ओशन रीजन की सिक्योरिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। लैंड एयर सी के जो फाइटनिंग मशीनरी है उसको मजबूत करेगा। और इसका हेड कौन होगा? ये हेड करेंगे वाइस एडमिरल। और हमारे आपको पता है कि वाइस एडमिरल कौन है नेवी के, वो हैं जी अशोक कुमार। याद रखेंगे जी अशोक कुमार, ये वाइस एडमिरल है नेवी के, 3 स्टार नेवी ऑफिसर। ये इसको क्या करेंगे, लीड करेंगे, इसको पूरा का पूरा संभालेंगे। तो याद रखना है वाइस एडमिरल इसके क्या होंगे, हेड, और कौन है वो, जी अशोक कुमार। इन्होंने ही इसका जो है वो इनॉग्रेशन किया है, याद रखना आपने, इसी का इनॉग्रेशन जो है वो इन्होंने किया। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस किसके अंदर आती है, राजनाथ सिंह जी के अंदर। तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, याद कर लें, क्योंकि 2-3 दिन से आ, खास करके इंडियन कोस्ट गार्ड वेसल्स हो गया, इनके क्वेश्चन बहुत है, तो इसलिए इसको एक बार अच्छे से पढ़ें और वीडियो को ध्यान से देखें।
नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, Who won Young Championship of the Earth 2020 prize of India? तो गाइज ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में इसको मार्क कर लो, Young Championship of the Earth 2020। क्यों? क्योंकि ये सात लोगों को मिला है। लेकिन सर हम सात कैसे याद करें? भाई सात नहीं करने आपने याद, आपने सिर्फ जो है वो एक ही याद करना है नाम, सात नहीं करने आपने। ये उन लोगों को दिया जाता है जिनकी एज थर्टी से कम है, क्योंकि यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं, उन एंटरप्रेन्योर्स को दिया जाता है जिनके आइडिया से जो है वो वर्ल्ड में एक एनवायरमेंटल चैलेंज को टैकल किया है, क्लाइमेट को जो है वो क्या किया है, अच्छा किया है। तो ग्लोबल चेंज मेकर्स हैं एक तरह के आप कह सकते हो, और उनके एक्शन से या उनके आइडिया से जो है वो एनवायरमेंटल चैलेंजेस को हमने टैकल किया है या अच्छा किया है। और तीस से कम ही उम्र होनी चाहिए, ये इसमें जो है वो खास नोट करने वाली बात है। और इनको अलग अलग रीजन से चूज किया जाता है, अफ्रीका से, यूरोप से, Latin America, Caribbean, North America, West Asia और two from the Asia and the Pacific. तो सात विनर्स हैं, लेकिन सात नहीं करेंगे। आ, इंडिया से एक बंदे को चूज किया गया Asia and the Pacific category से, और वो बंदा कौन है ये आपने मुझे बताना था, फ्रॉम इंडिया इसलिए मैंने लिखा है। आंसर क्या होगा? विद्युत मोहन। आंसर क्या है? नाम याद कर लें, क्वेश्चन आएगा, नाइंटी परसेंट चांस है कि ऐसे क्वेश्चन आते हैं। विद्युत मोहन याद कर लें। और आप यहाँ पे देख सकते हो विद्युत मोहन का फोटो, इंडियन एंटरप्रेन्योर है। क्यों मिला इनको ये प्राइज, ये जानने के लिए आप मेरे ख्याल से इच्छा रखते होंगे कि क्यों मिला। तो इनकी एक आप कह सकते हो कि ऑर्गेनाइजेशन है, फर्म है, जिसका नाम है तक्चर और टक्चर, T A K A C H A R, तक्चर और ताकाचर। तो ये क्या है कि जो एग्रीकल्चरल वेस्ट है उसको किस तरह से हम हार्वेस्टिंग के लिए यूज कर सकते हैं, किस तरह से हम जो है वो फसल को अच्छा कर सकते हैं उस एग्रीकल्चर वेस्ट से भी, तो वो आ, मतलब इनकी फर्म जो है वो काम करती है उसके ऊपर। तो इसका मतलब एनवायरनमेंट के ऊपर काम हो गया। तो विद्युत मोहन जी का नाम आपने याद रखना है। और कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इसमें इंपॉर्टेंट है? United Nation Environment Programme. Young Championship of the Earth, और सेवन रिसिप्टेंट्स हैं इसके, और भी अलग अलग कंट्रीज हैं, चाइना से हैं, कीनिया से, ग्रीस से हैं, लेकिन अगर सबके नाम पढ़ने पढ़ सकते हो, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपने इंडिया का नाम याद रखना है, विद्युत मोहन। विद्युत मोहन क्यों मिला है ये भी याद रख सकते हो। थोड़ा सा डिफिकल्ट एग्जाम होगा तो आपको स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन में पूछा जा सकता है कि क्यों मिला। Harvesting value from agriculture waste के लिए इनको ये प्राइज दिया गया है, याद रखना है। और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? नैरोबी, कीनिया। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन है? आयंगर एंडरसन। याद रखना है, Inger Andersen, I N G E R, Inger Andersen. तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर। और एक बात और याद रखनी है कि मई 2020 में यूएनईपी ने बॉलीवुड एक्ट्रेस दिया मिर्जा को क्या बनाया था? National goodwill ambassador for the two years. ये याद कर लेना, पहले भी थी वो, लेकिन उनको रीपॉइंट कर दिया दो साल के लिए और 2022 तक अब दिया मिर्जा ही रहेंगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, याद रख लें।
नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में फिर आते हैं, who is elected as the vice president of Asia Pacific Broadcasting Union. बहुत इंपॉर्टेंट है, एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं वो कौन इलेक्ट किए गए हैं? तो भाई ये फटाफट आप मुझे बता दें कि कौन इलेक्ट किए गए हैं। आंसर बहुत ही सिंपल है और एक थोड़ा सा हिंट देता हूं, वो प्रसार भारती से जो है वो लिंक रखते हैं। किसे लिंक करते हैं? प्रसार भारती के। और आप कह सकते हो कि वो प्रसार भारती के सीईओ हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं प्रसार भारती के। तो आंसर अब मैंने थोड़ा सा आपके लिए सिंपल कर दिया कि प्रसार भारती के अगर सीईओ पता है आपको तो वहीं वाइस प्रेसिडेंट बने हैं किसके? एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के। कितने साल के लिए बनाया गया? तीन साल के लिए। आंसर क्या है? शशि शेखर वेम्पति। तो पूरा नाम याद कर सकते हो, थोड़ा सा याद रहेगा क्योंकि नाम थोड़ा सा अलग है, वेम्पति, शशि शेखर से भी याद कर सकते हो, एस एस वेम्पति। इस तरह से भी क्वेश्चन आपको आ सकता है। और याद रखना है ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट ब्रॉडकास्टिंग एसोसिएशन है, एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन। इसको एबीयू के नाम से भी जाना जाता है, एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन। और तीन साल का टाइम पीरियड होगा जो कि एक जैन 2021 से क्या होगा, स्टार्ट होगा। और इसी में एक पर्सन को एज ए प्रेसिडेंट भी चुना गया है और उनका नाम क्या है? इब्राहिम एरिन। नाम याद कर ले, इब्राहिम एरिन, जो आप यहां पे देख रहे हो ये प्रेसिडेंट हैं इसी ऑर्गेनाइजेशन के, इब्राहिम एरिन। और खास बात क्यों है, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूं इसका मतलब कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट होगा। ये पहले तुर्क हैं, मतलब फर्स्ट तुर्किश हैं जो इस ऑर्गेनाइजेशन के प्रेसिडेंट बने हैं। एबीयू के फर्स्ट तुर्किश प्रेसिडेंट जो है वो कौन बने? वो बने इब्राहिम एरिन। लेकिन हमारे लिए इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि इंडियन कौन है जो वाइस प्रेसिडेंट बना, क्योंकि जो आप ये एस एम वैद्या जी का नाम पढ़ रहे हो ये भी एक वाइस प्रेसिडेंट बने हैं। ये किस ऑर्गेनाइजेशन के बने हैं? ये World Liquefied Petroleum Gas Association के बने हैं, World Liquefied Petroleum Gas Association के। क्लियर? तो मैं एक बार फटाफट क्वेश्चन को रिवाइज करवा देता हूं आपको। एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के वाइस प्रेसिडेंट कौन बने? शशि शेखर वेम्पति जी। और हमारे लिए ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट हो जाती है एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? कुआलालंपुर। और कहाँ पे है ये? मलेशिया। मलेशिया। कितनी कंट्रीज मेंबर हैं? 256 मेंबर्स हैं। लेकिन मेंबर्स का मतलब ये नहीं कि इतनी कंट्रीज मेंबर हैं, कुछ कंट्रीज कुछ एरियाज इसके मेंबर जो हैं वो बनाए गए हैं। और 1964 में जो है वो इसको एस्टैब्लिश किया गया था। प्रेसिडेंट मैं बता चुका हूं इब्राहिम एरिन जो है वो बनाए गए हैं। तो इसको याद कर ले, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप उनका फोटो देख सकते हो, प्रसार भारती के सीईओ शशि शेखर वेम्पति जी, उनको वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया Asia Pacific Broadcasting Union, headquarter Kuala Lumpur, Malaysia. चार पांच चीजें इंपॉर्टेंट है इस क्वेश्चन के अंदर। ये था गाइस हमारे पास मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन। नाउ अभी आते हैं वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर, और ये रहा हमारे पास वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में पहला question, which organisation launched in nine billion vaccine initiative, और उस इनिशिएटिव का नाम क्या है? The Asia Pacific vaccine access facility, ताकि लोगों को प्रॉब्लम ना आए, खास करके एशिया पैसिफिक एरिया के अंदर, कि वो वैक्सीन से जो है वो वंचित रह जाए, मतलब उनको वैक्सीन जो है वो मिलनी चाहिए। ये इसका इनिशिएटिव है। ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन की मैं जो है वो बात कर रहा हूं। तो आंसर भाई फटाफट बता दें, वीडियो को पॉज कर लें और आंसर बता दें। आंसर क्या होगा इसका?
एशियन डेवलपमेंट बैंक होगा। क्या होगा? एशियन डेवलपमेंट बैंक। सब लोगों को वैक्सीन पहुंच जाए अच्छे से, सब लोगों तक जो है वो प्रोक्योर हो जाए, खास करके जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उन तक ये पहुंच जाए। इसमें और भी जो है वो इनिशिएटिव ले रही हैं organisation, like World Bank Group है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, ये भी जो है वो पैसा इसमें डालेंगी। लेकिन जरूरी है कि जो मेन ऑर्गेनाइजेशन जो है वो कौन सी है? एशियन डेवलपमेंट बैंक। तो आप यहाँ पे देख सकते हो Asian Development Bank launches nine billion dollar AP Vax. AP Vax का मतलब क्या हो गया? Asia Pacific vaccine access facility और फॉर डेवलपिंग कंट्रीज। और याद रखना है कौन सी कंट्रीज की बात कर रहा हूं, only for the developing countries. और ये सिर्फ उन्हीं कंट्रीज के लिए जो एशियन डेवलपमेंट बैंक की मेंबर कंट्रीज हैं। आपको पता है कितनी कंट्रीज मेंबर हैं? 68 कंट्रीज मेंबर हैं। हेडक्वार्टर कहाँ पे इसका एडीबी का? मनीला फिलीपींस में है। प्रेसिडेंट कौन है? मस्त सुगु। कौन है? मस्त सुगु। कितने ईयर में स्टैब्लिश किया गया था? 1966 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। तो आप यहाँ पे देख सकते हो the facility will help its developing member countries. Its मतलब अपनी ही मेंबर कंट्रीज के बारे में बात करेंगे, वो भी सिर्फ डेवलपिंग मेंबर कंट्रीज, ताकि उनको सेफ कोरोना वायरस जो है वो उसकी वैक्सीन जो है वो उपलब्ध हो सके। तो क्लियर है, to help members to access and distribute COVID nineteen vaccine. क्योंकि अब आ, कह रहे हैं कि बहुत ही जल्दी जो है वो इसको उपलब्ध करवा दिया जाएगा, तो सारी कंट्रीज को अपने यहाँ पे स्टोरेज फैसिलिटी बनानी होगी, उसके ऊपर पैसा लगाना होगा, तो कि सारे जो लोग हैं, खास करके जो मीडियम क्लास और आप कह सकते हो निचले तबके के लोग हैं, तो वो इसको यूज कर सकते हैं। तो गाइज अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। What is the name of Indian Space Research Organization dedicated space situational awareness control centre? Very important question में मार्क कर लो, क्योंकि ये इसरो से रिलेटेड है और उन्होंने एक space situational awareness control centre बनाया है, उसका नाम मुझे बताना है कि क्या होगा। भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया, क्योंकि एक तो इसरो से रिलेटेड है और एक नई चीज उन्होंने डेवलप की है ताकि जो इंडियन स्पेस एसेट्स हैं, खास करके जो स्पेस में हैं, उनकी जो लाइक वो टूट जाता है या उनके जो हम कह सकते हैं कि टूटे हुए प्रोडक्ट्स वहाँ पे पड़े हुए हैं, डेब्रीज उसकी वहाँ पे पड़ी हुई हैं, तो उनसे उन तक पहुँचना आसान हो जाए। उनके ऊपर निगाह रखेगा कि किन की कोलिजन होने वाली है, कौन से आपस में टकराने वाले हैं, कौन नज़दीक आ रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो देखा करेगा। और उसका नाम क्या भी देखा करेगा, मैं बार बार बोल रहा हूँ, देखा करेगा मतलब नेत्र, नेत्र का मतलब क्या होता है? आंखें, तो इसका मतलब क्या होगा? वो देखा करेगा, तो नाम क्या होगा? नेत्र। तो नेत्र जो है वो ये काम करेगा कि ये जो है वो स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस रखेगा कि स्पेस में जो हमारे डेब्रीज हैं या कुछ भी हैं, तो कोई हमारे पास आ रहा है, कोई जा रहा है, कोई अप्रोच कर रहा है, तो उसके ऊपर क्या रखेगा? निगाह रखेगा। तो एक तरह से आप कह सकते हो ट्रैकिंग जो है वो नेटवर्क एक डेवलप किया जा रहा है ताकि इसको क्या किया जा सके, हम इसके ऊपर निगाह रख सके कि स्पेस में भी हमारे साथ क्या हो रहा है। ओनली uh, अभी तक तीन uh, uh, आप कह सकते हो कि ऐसे एरियाज हैं जो ऐसी प्रोविजन बना चुके हैं। एक तो यूएसए है, मतलब अमेरिका की बात करो, एक रशिया, एक यूरोप में भी है, ठीक है। तो यूरोप में भी है, तो दो कंट्रीज होगी, तीसरी कंट्री इंडिया होगी, एक एरिया हो गया, वो कौन सा हो गया? यूरोप हो गया। तो याद कर लें आप यहाँ पे। तो आप देख सकते हो ISRO setup dedicated control centre for space situational awareness Netra. और ये कहाँ पे स्टैब्लिश किया गया? ये उन्हीं के जो इसरो का सेंटर है वहीं पे किया गया, उन्हीं के कैंपस में जो कि बेंगलुरु में स्थित है, वहीं पे किया गया है। और एग्जैक्ट जगह कौन सी है? पीन्या, याद रखना है कौन सी? Peenya, P double E N Y A, Bengaluru, Karnataka. तो इसको याद कर लें। और आपको पता है कि इसको इनॉग्रेट किसने किया होगा, जो इसरो के चेयरमैन है, कौन है भाई वो? के सिवान। तो सबको पता है के सिवान ने इसको क्या किया इनॉग्रेट रिसेंटली, अभी चौदह पंद्रह दिसंबर को इसको इनॉग्रेट किया गया है। तो याद कर लें इसको, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसका नाम क्या दिया गया है? इसको नाम दिया गया है I S I S T R A C, इस ट्रैक। क्या कहा गया? इस ट्रैक। इस ट्रैक का मतलब ISRO telemetry tracking and command network. ISRO telemetry याद रखना है, telemetry tracking and command network. तो ये बेसिकली यहाँ पे नाम रखा गया है, तो इसको याद रख सकते हो अगर याद रखना चाहते हो, अदरवाइज इंपॉर्टेंट हमारे लिए नेत्र है। स्मार्ट बच्चे क्या करेंगे, सिर्फ नेत्र को याद रखेंगे। तो मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? तो प्रोटेक्ट इंडियन स्पेस एसेट्स, जो कि स्पेस में हमारे वहां पे इतने यूनिट्स हैं, उनकी debris, close approaches and collisions, उसके ऊपर निगाह रखेगा। नेत्र जो है उसका मतलब क्या है? Network for space object tracking and analysis, मतलब ट्रैक करेगा स्पेस ऑब्जेक्ट्स को, उसका एनालिसिस करेगा। And dedicated space institutional awareness control centre ISTRAC, ISRO telemetry tracking and command network campus, कहां पे? Peenya, Bengaluru. Only America, Russia and Europe have similar SSA capabilities. SSA stands for Space Asset. Yes, याद रखना इसको, Space Situational Awareness Assets, SSA, capabilities to track space object and share collision warning. तो सिंपल शब्दों में क्या कहेंगे कि इसरो ने एक सेंटर बनाया जिसका नाम क्या है? नेत्र। वो निगाह रखेगा कि स्पेस के अंदर हमारे जो प्रोजेक्ट्स हैं वो ठीक तरह से काम कर रहे हैं, कोई कोलाइड तो नहीं कर रहा, कोई पास तो नहीं आ रहा। तो इसको याद रखना है आपने, बस इतनी ही न्यूज याद रखनी है। नेक्स्ट आते हैं, Federation of Automobile Dealers Association announced partnership with which company to reduce the digital skill gap in India's auto dealership sector. एक नया न्यू काइंड सा एक इनिशिएटिव है कि जो ऑटो डीलरशिप है उनमें भी जो है वो नई टेक्नोलॉजी के बारे में जागरूकता आए, वो भी नई टेक्नोलॉजी का यूज करके अपने कस्टमर तक पहुंच सके। तो ऑटो डीलरशिप सेक्टर में Federation of Automobile Dealer Association ने एक टाई अप किया है। किस कंपनी के साथ टाई अप किया है? ताकि हम ऑटो डीलर्स को, मतलब जो डीलरशिप है उनको भी जो है वो हम क्या कर सकें, ट्रेन कर सकें। तो बताएंगे आंसर क्या होगा? आंसर बहुत ही सिंपल है, इसका आंसर क्या होगा? गूगल। याद कर ले, आंसर क्या होगा? गूगल। तो आप यहाँ पे देख सकते हो गूगल ने ये इनिशिएटिव लिया है कि हम क्या करेंगे, ऑटो जो डीलरशिप्स हैं उनको भी डिजिटल मार्किंग, लोकल मार्केटिंग और किस तरह से आपने स्ट्रेटेजी बनानी है नई टेक्नोलॉजी का यूज करके, उससे ट्रेन किया जाएगा। और गूगल का एक इनिशिएटिव है ग्रो विद गूगल, उसके साथ जो है वो इन्होंने स्टार्ट किया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ऑटोमोटिव स्किल डेवलपमेंट काउंसिल और साथ में Federation of Automobile Dealer Association, इन्होंने गूगल इंडिया के साथ ये टाई अप किया है ऑटो डीलरशिप। बस इसमें दो ही चीजें याद करने वाली हैं आपके लिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ग्रो विद गूगल एक इनिशिएटिव चलाया गया है ताकि जो इंडियन डीलर्स हैं उनको भी हम नई टेक्नोलॉजी के बारे में बता सकें, डिजिटल टूल्स के बारे में बता सकें, ताकि कोविड नाइन्टीन का जो एरा रहा है या उसके बाद वाला जो एरा रहेगा तो उसमें जो है वो आप लोगों के साथ कैसे जुड़ सकते हो। तो इसमें बीस हजार ऑटो डीलरशिप्स को और एक लाख ऑटो डीलर्स को जो है वो मार्केटिंग और सेल्स के बारे में आ, स्किल ट्रेनिंग जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। तो इसमें दो ऑर्गेनाइजेशन आई हैं, अगर आप ध्यान से देखोगे, एक तो automotive skill development council, automotive skill development council जो वो न्यू दिल्ली में है। FADF है federation of automobile dealer association, ये भी कहां पे है? न्यू दिल्ली में। कोई चेयरमैन प्रेसिडेंट हमने याद नहीं करना, ना ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पे कंपनी हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगी गूगल। गूगल का हेडक्वार्टर आपको पता है कैलिफोर्निया, यूएसए। सीईओ कौन है? सीईओ है सुंदर पिचाई। और गूगल इंडिया के जो मैनेजर और वाइस प्रेसिडेंट है वो कौन है? संजय गुप्ता। संजय गुप्ता याद कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला question, Yes Bank partner with which card provider as a payment processor to enhance salaried and Yes First account holders payment experience. एक नया एक्सपीरियंस जो है वो येस बैंक लेके आ रहा है और एक नया कार्ड बना रहा है ताकि जो सैलरीड पर्सन है और येस फर्स्ट अकाउंट होल्डर्स हैं, मतलब जिनको अलग सुविधाएं दी जाती हैं, उनके पेमेंट का एक्सपीरियंस और भी सुखद बना सकें। तो येस बैंक ने ये टाई अप किसके साथ किया है? वीजा के साथ जो है ये टाई अप किया है। किसके साथ किया है? वीजा के साथ ये टाई अप जो है वो किया गया है। तो याद रखना है, खास करके जो उनके नए डेबिट कार्ड आ रहे हैं उसमें जो है वो वीजा का यूज करेंगे और नए को branded debit card Yes Bank जो है वो लेके आएगा। तो आप यहां पे देखेंगे Yes Bank partner with Visa to introduce new line of E series debit card. कौन से? ई सीरीज डेबिट कार्ड्स। तो बहुत ही यूनिक तरह के कार्ड है, जैसे आप देख सकते हो इलेक्ट्रिक, एलिवेट, एमर्ज, एनहेंस, सब ई से स्टार्ट हो रहे हैं, तो इसलिए इसका नाम क्या पड़ा? ई सीरीज। तो इसमें क्या होगा कि जैसे हम एटीएम में यूज करते हैं तो उसके अंदर जो पॉइंट ऑफ सेल्स मशीन है, कई बार वो क्या कर लेती हैं कि आपके सीवीवी नंबर को और कार्ड की डिटेल को कैच कर लेती हैं। ऐसी भी मतलब आजकल टेक्नोलॉजी आ चुकी है कि वो कैच कर लेती हैं। तो इसमें ऐसी टेक्नोलॉजी बनाई गई है इन कार्ड्स के अंदर, ई सीरीज के अंदर, कि वो कैप्चर नहीं कर पाएंगी। तो मतलब एक सिक्योर ट्रांजेक्शन जो है वो आप लोग कर सकते हो, खास करके जो सैलरीड पर्सन है या जो येस बैंक के प्राइम कस्टमर्स हैं, तो उनके लिए मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मतलब इंपॉर्टेंट हो गया एक तरह से, अब धीरे धीरे करके सब बैंक करेंगे ऐसा, तो इंपॉर्टेंट है। तो याद रखना आपने, इंपॉर्टेंट चीज जो है वो बैंकिंग एग्जाम के लिए तो ज्यादा है। येस बैंक आपके लिए इंपॉर्टेंट है। येस बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे? मुंबई, महाराष्ट्र। टैगलाइन क्या है? Experience our expertise. Managing director और सीईओ कौन है? प्रशांत कुमार। और आ, कब स्टार्ट किया गया था? 2004 में। और वीजा के लिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हेडक्वार्टर कहाँ पे? कैलिफोर्निया। वीजा का हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया है, United States of America. Chairman कौन है? एल्फ्रेड एल्फ्रेड एफ केली। याद रखना है एल्फ्रेड एफ केली, जूनियर भी लिखते हैं साथ में, तो आप सिंपल याद कर सकते हो जूनियर एल्फ्रेड एफ केली और जूनियर केली, किसी भी तरह से याद रख सकते हैं।
नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला सेक्शन, ये था हमारे पास वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शंस। अब आते हैं इंपॉर्टेंट सेक्शन के ऊपर और ये रहा पहला question, end violence against sex worker is annually celebrated across globe on which day? Across globe on which day? किस दिन इसको सेलिब्रेट किया जाता है पूरे ग्लोब में और दिन कौन सा? End violence against sex workers. तो बताएंगे भाई फटाफट आंसर क्या होगा, सिंपल है। और ऐसे ही दिन अगर धीरे धीरे करके याद करते जाओगे, दो तीन बार पढ़ोगे तो सारे दिन एक दिन याद हो जाएंगे। और याद होने का मतलब ये नहीं है कि आपको मतलब आ, सारे के सारे मतलब रटे होने चाहिए, इसका मतलब है कि ऑप्शन देख के आप थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हो कि इस दिन हो सकता है। तो आंसर क्या होगा इसका, सेवनटीन्थ ऑफ December मनाया जाता है। ताकि क्यों मनाया जाता है? ताकि जो आ, लोग अपनी लाइफ जो है वो ख़त्म कर चुके हैं या उनकी डेथ हो चुकी है ड्यू टू वायलेंस हो सकता है, या सेक्स वर्कर के साथ जो चीज़ें गलत हो रही हैं उनके साथ उनकी डेथ हो गई है, तो उनको याद किया जा सके, तो उसके लिए दिन जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है, international day to end violence against sex workers. तो याद रखना है, आ, बहुत ही इंपॉर्टेंट दिनों में से एक है, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, लेकिन आ, जो है इसको याद रखने के लिए एक चीज़ भी आप अपना सकते हैं कि सेवनटीन्थ December को मैंने वायलेंस जो है वो बिल्कुल भी नहीं करनी। तो इससे क्या रहेगा, थोड़ा सा याद रहेगा आपको और कुछ नहीं। वायलेंस वैसे आपने पूरा साल ही नहीं करनी, खुश रहें, हैप्पी रहें, उससे आपका एग्जाम भी क्लियर होगा और आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी। खुश रहें, हमेशा खुश ही रहना है, लाइफ को सीरियस नहीं लेना, खुश रहना है बस। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 2020 seventeen December international day to end violence against sex workers. Next आते हैं दोस्तों लास्ट सेक्शन हमारा वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट, फिर बढ़ेंगे हम क्वेश्चन ऑफ the day की तरफ। और इसमें पहला है India to have 350 million 5G connection by 2026। ये एरिक्सन मोबिलिटी रिपोर्ट है जो 2020 की उन्होंने पेश की है, उसमें बताया कि इंडिया में इतने यूजर जो हैं वो हो सकते हैं। तो थोड़ा सा बस याद रखना है आपने कि एरिक्सन की तरफ से ये कहा गया है। एरिक्सन आपको पता ही है बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपनी है जो कि कहाँ से बिलोंग करती है, स्वीडन से बिलोंग करती है। कहाँ से बिलोंग करती है, स्वीडन से। तो उन्होंने ये रिपोर्ट जो है वो पेश की है। Next, Ministry of Home Affairs approves 90.6 crore to Land Ports Authority of India for new ICP in Tripura. जो इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट है, याद रखना आपने, इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट है वो बनाने जा रहे हैं। नई एक लैंड जो है वो देख ली है त्रिपुरा के अंदर, तो उसमें एक इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट बनाएंगे। कौन सी कंट्री के साथ? बांग्लादेश के साथ, बांग्लादेश के साथ। और कहां किसके साथ अटैच करेंगे उसको? त्रिपुरा के साथ करेंगे। और वो जगह है त्रिपुरा के अंदर सबरूम, अगर याद रखना या रख सकते हो, लेकिन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जब इनॉग्रेट होगा तब हम इसको करेंगे, Sabroom. Next, Indian embassy in Beijing China has launched CinemaScope. याद रखना है सिनेमास्कोप चाइना के अंदर लॉन्च किया गया है, किसने? इंडियन एम्बेसी ने लॉन्च किया है, exclusively for the members of Shanghai Cooperation Organisation. इसमें गाइस होगा क्या कि दो डजन मतलब 12 इंडियन फिल्में, इससे भी ज्यादा इंडियन फिल्में जो हैं वो रशियन लैंग्वेज में डब की गई हैं ताकि उनको दिखाया जा सके, उनको प्रेरित किया जा सके। और ये कंटिन्यू रहेंगी, ये कंटिन्यू रहेंगी। कब तक कंटिन्यू रहेगा ये? 2023 तक, मतलब 2023 तक, क्योंकि आपको पता है कि 2023 में एससीओ की मेंबरशिप जो है वो इंडियन, मतलब चेयरमैनशिप जो है वो किसके पास आएगी? इंडिया के पास। मेंबर तो ऑलरेडी है, 2017 में बन चुका है, लेकिन चेयरमैनशिप जो है वो इंडिया के पास आ जाएगी 2023 में। तो ये चलेगा 2023 तक। और आपने याद रखना है एससीओ ईयर ऑफ कल्चर, अगर आपको पूछ लें Shanghai corporation year of culture जो है वो 2021 को नाम दिया गया है। तो इसीलिए जो है वो ये मूवीज का जो सिस्टम है चलाया गया, उसका नाम क्या है? सिनेमा स्कोप। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में भी इसको मार्क कर सकते हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next, New Development Bank linked 1 billion loan agreement with Government of India for economic revival. New Development Bank जो कि आप कह सकते हो कि एक ब्रिक्स बैंक के नाम से फेमस है, उन्होंने एक बिलियन का लोन एग्रीमेंट किया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ताकि इकोनॉमिक रिवाइवल हो सके, कोविड नाइन्टीन के कारण जो स्लो डाउन हो चुका है उसको ऊपर उठा सकें। नेक्स्ट, इंडिया और UK to set up joint task force for mutual recognition of academic qualification. ये एक नया टाई अप है कि जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन है उसको रिकॉग्नाइजेशन देंगे, चाहे वो इंडिया के हैं चाहे यूके के, तो दो कंट्रीज के बीच में ये टाई अप हुआ है। ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है न्यूज, लेकिन एक नया टाई अप था तो आप इसको याद कर सकते हो। Next, World Bank approved 68 million dollar to Nagaland enhancing classroom teaching and resources project. तो सिर्फ इतना याद रखना है कि नागालैंड को किसने फंड दिया है, वर्ल्ड बैंक ने दिया है, ताकि क्लासरूम टीचिंग को और रिसोर्स, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण जा नहीं सकते, तो जिसके कारण जो है वो क्लासरूम प्रोजेक्ट्स अच्छे से बना सके, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा कर सकें, तो उसके लिए 68 मिलियन डॉलर जो है वो वर्ल्ड बैंक की तरफ से दिए गए हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सी वन लाइनर न्यूज थी, सिर्फ याद रखने के लिए है, तो इसको एक बार पढ़ोगे तो मेरे ख्याल से याद हो जाएगा और वीकली Current Affairs में वैसे ही रिवाइज कर सकते हो आप। तो गाइज अब आते हैं 17 December के क्वेश्चन के ऊपर, उसके आंसर देने की बारी जो है वो आ चुकी है और उसका आंसर देखें यहाँ पे क्या होगा। India financial year 2021 GDP to contract by how much, कितने परसेंटेज में जीडीपी कम होगी एसबीआई की तरफ से जो प्रेडिक्ट किया गया था। तो गाइज इसका आंसर क्या होगा, क्योंकि पहले जो है वो माइनस टेन पॉइंट नाइन कॉन्ट्रैक्शन बताई गई थी, लेकिन एसबीआई ने इसको जो है वो इंप्रूव कर दिया था। क्या कर दिया था? इंप्रूव कर दिया था, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को पूछा था। तो अब आंसर क्या होगा? अब आंसर होगा 7.4, मतलब माइनस सेवन पॉइंट फोर जो है वो इतनी कॉन्ट्रैक्ट करेगी जीडीपी। सब जो हम कह सकते हैं इकोनॉमिक डाटा देते हैं, like S and P Standard Poor हो गया, फिच हो गया, सबने इंडिया की कॉन्ट्रैक्शन जो है वो अब क्या कर दी है, थोड़ी सी कम कर दी है। पहले उन्होंने ज़्यादा प्रेडिक्ट किया था, लेकिन उन्होंने देखा कि इंडिया के अंदर इन्वेस्टमेंट बहुत हो रही है क्योंकि चाइना के अंदर कम हो रही है, तो उन्होंने देखा कि इंडिया के अंदर बहुत ही अच्छे से हो रही है। तो इसका मतलब क्या होगा कि सबने जो है वो अच्छा कर दिया, माइनस सेवन पॉइंट फोर जो है वो कॉन्ट्रेक्शन होगी। याद रखना एसबीआई की तरफ से है तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो अब आते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के ऊपर। क्वेश्चन ऑफ द डे हमारे पास है, यहाँ पे देख सकते हो, who is known as the father of fibre optics, या आप कह सकते हो who coined the term fibre optics in 1956, recently passed away. तो अपने नाम बताना है किनको फादर ऑफ ऑप्टिक्स कहा जाता है या फाइबर ऑप्टिक्स का जो वर्ड है वो उन्होंने ही कॉइन किया था 1956 में। तो ये चार ऑप्शंस आपके पास हैं, तो आपने आंसर मुझे बताना है। रिसेंटली उनका देहांत हुआ है, इसीलिए ये क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो कमेंट बॉक्स में सब बच्चे आंसर बताएंगे, मैं सबके कमेंट पढ़ता हूं, आप सबको पता है, लेकिन आप लोग कमेंट नहीं करते। और गाइस सेवनटीन्थ की वीडियो के ऊपर भी जरूर कमेंट करें, क्योंकि उसमें मैं कमेंट पढ़ रहा था और बच्चों के कमेंट नहीं आए हुए क्वेश्चन ऑफ द डे में, तो जरूर कमेंट करें ताकि मुझे पता लगे कि कितने बच्चे जो है वो आंसर देते हैं और कितने बच्चे रेगुलर हैं। तो ये सबसे अच्छी बात है कि जानने के लिए कि कितने बच्चे रेगुलरली आंसर देते हैं। तो थैंक यू गाइस, और आप यहाँ पे देख सकते हो कि आंसर आपने कमेंट बॉक्स में करना है। और गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं आप, और प्रेस कर दें बेल बटन को ताकि नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिल सके। गाइस हमें 700 प्लस लाइक्स चाहिए, ये अगर आप कर देते हो तो मैं आपके लिए और भी वीडियोस जो हैं वो लेके आऊंगा। और बहुत ही जल्दी हिंदी वीडियोस का और इंग्लिश वीडियो का जो टाइम है वो सुबह ही अपलोड हो जाया करेंगे, सुबह ही मोस्ट प्रोबेबली 9 से 10 के बीच में जो है वो अपलोड कर दिया करेंगे हम। नेक्स्ट अफेयर्स क्लाउड का ये प्रॉमिस है कि आपका जनरल अवेयरनेस में कॉन्फिडेंस जरूर बूस्ट करेगा। और गाइस ये मेरा पर्सनल प्रॉमिस है कि अगर आप वीडियोस को लगातार देख रहे हो और आप पीडीएफ्स को लगातार पढ़ रहे हो तो इसका मतलब आपका general awareness section definitely strong होगा, क्योंकि 90% क्वेश्चन जो Current Affairs के आते हैं एग्जाम में वो हमारे ही Current Affairs से कवर किए जाते हैं। ये एक बहुत ही बड़ी आपके लिए जो है वो बात है, क्योंकि आप मैक्सिमम Current Affairs यहां से कवर कर सकते हो। Thank you guys for watching this video. खुश रहें आप, खुश रहोगे तो पेपर भी क्लियर होगा और सारी चीजें क्लियर होंगी। Thank you guys, take care, good bye.